आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ बिल्कुल मार्केट जैसे dhokla की रेसिपी, बिल्कुल सीक्रेट टिप्स एंड ट्रिक के साथ सुपर soft एकदम जालीदार dhokla आप घर पर ही बना पाएंगे बड़े ही आसान तरीके से। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज की dhokla की ये रेसिपी।
हाय एवरीवन, मैं हूं रक्षा और raksha ki rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूं। आज आपकी रक्षा फिर से हाजिर है एक नई रेसिपी के साथ। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज का वीडियो।
तो सबसे पहले तो आप इस तरह से एक स्पून फिक्स कर लीजिए मेज़रमेंट के लिए, तो इससे ही मैं आपको सारी मेज़रमेंट बताऊंगी। तो इस स्पून का मेज़रमेंट है वन टी स्पून, तो मैं इसी से आपको सभी क्वांटिटी बताऊंगी। तो आप एक ही चम्मच से सारी क्वांटिटी रखें। तो यहाँ पर मैंने लिया है वन टीस्पून सिट्रिक एसिड, जिसे साइट्रिक एसिड या नींबू का सत भी बोला जाता है। मार्केट में दही या नींबू का इस्तेमाल नहीं किया जाता है, वो सिर्फ एक या दो चम्मच साइट्रिक एसिड डालते हैं क्वांटिटी के हिसाब से। तो ये इजीली मार्केट में आपको मिल जाएगा, मैं इसका लिंक भी दे दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और एक चम्मच साइट्रिक एसिड के साथ हमने डाला है एक चम्मच नमक, और साथ में ही हम डाल रहे हैं यहाँ पर चार चम्मच चीनी। चीनी आप चाहे तो पाँच चम्मच या छः चम्मच भी कर सकते हैं, जैसे आप मिठास पसंद करते हो। तो मैं यहाँ पर फ़िलहाल चार चम्मच डाल रही हूँ चीनी। तो चीनी का मैं पाउडर का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप खड़ी चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर पाउडर चीनी इस्तेमाल करूँगी तो इससे बहुत जल्दी ये मेल्ट हो जाती है। और यहाँ पर अब हम डालेंगे एक चौथाई चम्मच के लगभग हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर आप ज़्यादा ना डालें, या चाहे तो आप बिल्कुल भी स्किप कर सकते हैं, बिल्कुल भी ना डालें। तो यहाँ पर हमने हल्दी डाल दी है और अब हम यहाँ पर डाल रहे हैं आधा कप पानी। तो अभी हम सिर्फ आधा कप पानी का इस्तेमाल करेंगे, बकाया आधा कप पानी हमें और लगेगा जो कि हम बाद में इस्तेमाल कर लेंगे। तो इस पानी को हम डाल करके इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो इससे जितनी भी चीज़ें हैं सारे अच्छे से पानी में मेल्ट हो जाएंगी। तो लीजिए हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब मैंने यहाँ पर लिया है एक कप बेसन। अगर मैं इस मेज़रमेंट से बात करूँ तो ये एक कप बेसन है। अगर मैं नॉर्मल चाय वाले कप से बात करूँ तो यहाँ पर मैंने पूरा दो कप बेसन लिया है। तो अब हम बेसन को थोड़ा-थोड़ा डालेंगे। तो यहाँ पर मैं बता दूं कि आप चाहे तो सूजी भी मिला सकते हैं, लेकिन मार्केट में सूजी नहीं मिलाते हैं, टोटली बेसन से ही बनाते हैं। तो अब हम थोड़ा-थोड़ा बेसन डाल करके इसको घोलेंगे। इकट्ठा नहीं डालना है क्योंकि लम्स पड़ जाएंगे, तो इसलिए थोड़ा-थोड़ा करके ही डालें। तो आप इस तरह फेंटते जाएं। आप चाहे तो हाथों से भी फेंट सकते हैं, क्योंकि मार्केट में हाथों से ही फेंटते हैं। हाथों से और बढ़िया रहता है क्योंकि उससे पता चल जाता है कि बैटर कैसा बना है, उसकी जो कंसिस्टेंसी है वो परफेक्ट पता चल जाती है। तो फिलहाल मैं विस्क से ही कर रही हूँ, आप हाथ से भी कर सकते हो या चम्मच की मदद से भी कर सकते हो। तो लीजिए हमने पूरा बेसन इसमें डाल दिया है और ये बहुत ज़्यादा थिक हो गया है, लेकिन अभी हम इसमें पानी नहीं मिलाएंगे, बाद में मिलाएंगे। तो इसको अब हम अच्छे से फेंट लेते हैं।
तो लीजिए हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब हम इसमें डालेंगे उसी चम्मच से दो चम्मच तेल। तो हमने सिर्फ टू टीस्पून तेल डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है। और तेल को भी हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब हमने फिर से आधा कप पानी लिया है, तो यहाँ पर हम थोड़ा ही पानी डालेंगे, अभी हम पूरा पानी नहीं डालेंगे। और इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। अब यहाँ पर आपको एक बात और ध्यान रखनी है कि इस मिश्रण को आपको खूब अच्छे से फेंटना है, लगभग दो से तीन मिनट तक एक ही डायरेक्शन में फेंटना है। तो आप जितने अच्छे से फेंट लेंगे उतना ही बढ़िया जो है dhokla बनता है। तो लीजिए हम इसको अब अच्छे से फेंट लेते हैं। तो मैं लगभग इसको दो से तीन मिनट तक एक ही डायरेक्शन में फेंट लूँगी। तो लीजिए हमने बैटर को बहुत अच्छे से फेंट लिया है, बिल्कुल स्मूथ कंसिस्टेंसी हो चुकी है इसकी, आप देख सकते हैं। और इतना पानी बचा है तो इसका इस्तेमाल हम बाद में कर लेंगे। तो अब यहाँ पर हम यहाँ पर मिला रहे हैं अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट। तो मैंने यहाँ पर दो हरी मिर्च और थोड़ा सा अदरक लिया था जिसको अच्छे से पीस लिया है। तो इसका हम पेस्ट मिलाएंगे तो इससे dhokla में टेस्ट बहुत अच्छा आता है, बिल्कुल मार्केट जैसा टेस्ट आता है। तो आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन आप मिला लीजिए तो बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। तो लीजिए हमने अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट भी मिला लिया है और उसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब हम इसको ढक करके 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देते हैं ताकि ये अच्छे से सेट हो जाएगा, फूल जाएगा। चलिए इसको हम 15 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे जब तक हम अपनी दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने एक कढ़ाई रखी है, आप कोई भी कढ़ाई ले सकते हैं या बड़ा सा भगोना ले सकते हैं। और उसमें हम लगभग डेढ़ गिलास के लगभग पानी डाल देंगे और इस तरह का स्टैंड रख देंगे। अगर ये स्टैंड नहीं है तो आप कोई कटोरी रख सकते हो। अब हम इसको ढक्कन से ढक देंगे और बिल्कुल लो फ्लेम पर पानी को गर्म होने देंगे। और यहाँ पर मैंने केक का टिन लिया है, तो ज़रूरी नहीं है आपके पास ये टिन ही हो, आप कोई सा भी बर्तन ले सकते हो dhokla के लिए, स्टील का, एल्यूमिनियम का हो या किसी भी शेप का हो, राउंड शेप में हो, जैसा भी आपके पास बर्तन हो आप वो ले सकते हो। बस थोड़ा सा इसमें सरफेस इस तरह से रहना चाहिए, मतलब ये जो आप देख रहे हैं ना ऊंचाई, इसमें बहुत ज़्यादा है, लेकिन आप थोड़ा कम भी ले सकते हो। और अब हम ब्रश से इसमें ऑयल लगा देते हैं, इसकी अच्छे से ग्रीसिंग कर लेंगे ताकि जब हम dhokla निकालें तो वो बिल्कुल भी चिपके ना। तो हम चारों तरफ इसकी अच्छे से ग्रीसिंग कर लेते हैं। आप हाथ से या ब्रश से किसी भी मदद से कर सकते हो। तो चलिए लगभग 10-15 मिनट हो चुके हैं और बैटर चेक कर लेते हैं। तो ये पहले से थोड़ा सा थिक हो गया है, आप देख सकते हो, बिल्कुल ज़्यादा अंतर नहीं आया, थोड़ा सा आया है। तो इसमें जितना पानी बचा था हम थोड़ा सा पानी और डाल देते हैं और इसको हम अच्छे से फिर से फेंट लेंगे।
तो आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह से होनी चाहिए। और अब हम इसमें मिलाएँगे मीठा सोडा। आप इनो भी मिला सकते हैं, लेकिन मार्केट में मीठा सोडा ही मिलाते हैं, जिसे खाने वाला सोडा भी कहा जाता है। तो मैं एक चम्मच मीठा सोडा मिला रही हूँ। तो मैंने उसी स्पून से मीठा सोडा भी लिया है, जिससे मैंने पूरा मेज़रमेंट किया था। इसको हम अच्छे से फेंट लेते हैं, ताकि कहीं भी सोडा रह ना जाए। अगर रह जाएगा तो उसका टेस्ट आता है तो वो अच्छा नहीं रहता है। तो इसको आप जैसे ही फेंटेंगे तो एकदम फूल जाएगा और जैसे ही ये एकदम ऊपर की तरफ़ उठे और हम इसको बर्तन में डाल देंगे। तो ये अभी फूलता है, फिर धीरे धीरे बैठ जाता है, अपने पिछले लेवल में वापस आ जाएगा। तो इसको हम भर देते हैं और अब हम इसको रख देंगे इसी कढ़ाई में और ढक्कन को बंद कर देंगे। और अब हम इसको मीडियम फ्लेम पर पूरे 20 मिनट तक के लिए इसको पकने देंगे। तो 15 से 20 मिनट में dhokla पक जाता है। कभी-कभी ज़्यादा या कम समय हो सकता है, डिपेंड करता है आपकी गैस की फ्लेम पर। तो जब तक dhokla पक रहा है हम उसके तड़के की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने कढ़ाई ली है और इसमें हमने डाला है लगभग आधा चम्मच तेल। और तेल जैसे ही गर्म हो जाए इसमें हम डालेंगे एक चम्मच सरसों के दाने, जिसे राई भी कहते हैं। अब हम डालेंगे यहाँ पर करी पत्ता और साथ में ही हम डालेंगे हरी मिर्च। तो हरी मिर्च के हमने दो टुकड़े कर लिए हैं, तो आप जितनी भी मिर्च डालना चाहते हैं उस हिसाब से डाल सकते हो। और अब हम मिर्च को हल्का सा फ्राई कर लेंगे। तो मिर्च जो है फ्राई हो चुकी है और अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो मैं यहाँ पर दो कप के लगभग पानी डाल रही हूँ और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसमें डालेंगे चीनी। तो चीनी यहाँ पर मैं आधा कप के लगभग चीनी डाल रही हूँ। आप ज़्यादा भी डाल सकते हो, जितने आप मीठा पसंद करते हो उस हिसाब से। और अब हम चीनी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे आधा नींबू का रस और इसमें हम डालेंगे लगभग एक चौथाई चम्मच के करीब नमक। नमक हमने dhokla में भी मिलाया है, तो हम यहाँ पर ज़्यादा नमक नहीं डालेंगे। खट्टा मीठा हम पानी बनाने वाले हैं। तो इसको हम अच्छे से उबलने देते हैं पानी को। जैसे ही इसमें उबाल आ जाए हम गैस को बंद कर देंगे। तो लीजिए dhokla का तड़का बन करके तैयार है, यानी कि पानी बन करके तैयार है। तो चलिए हम dhokla चेक कर लेते हैं। तो मैंने थोड़ा सा बैटर निकाल दिया था क्योंकि बहुत ऊपर तक भर चुका था। तो चाकू में ये देखिए चिपक रहा है हल्का हल्का। तो अभी हम इसको दो से तीन मिनट तक और पकने देंगे। चाकू में बिल्कुल भी चिपकना नहीं चाहिए, तभी माना जाएगा कि अंदर तक पका है। तो लीजिए dhokla बिल्कुल बन चुका है और अब हम इसकी किनारी थोड़ा सा अलग कर देंगे चाकू से और इसको हम प्लेट में पलट लेते हैं। तो लीजिए बहुत बढ़िया dhokla बनकर के तैयार हुआ है, बिल्कुल भी चिपका नहीं है, बहुत ही spongy dhokla बना है। ये देखिए मैं आपको पास से दिखा देती हूँ, बहुत ही spongy है।
चलिए तब हम इसको काट लेते हैं। तो आप देख पा रहे होंगे कि ये अंदर से कितना spongy है, एकदम जालीदार बना है। इसको आप मन मुताबिक शेप में कट कर सकते हो। मैं गरम में ही काट रही हूँ, आप थोड़ा ठंडा हो जाने दें तभी काटें। तो चलिए हमने इसका जो पानी बना करके रखा हुआ था तो उस पानी को भी हम ऊपर से डाल देते हैं। तो आप इसमें जो बीच में दरारें हैं उसमें भी पानी डाल दें ताकि ये नीचे अच्छे से एब्जॉर्ब हो सके। तो लीजिए मैंने सभी जगह उस पानी को डाल दिया है और ये जितने अच्छे से पानी को एब्जॉर्ब कर लेगा ये उतना ही टेस्टी बनेगा, उतना ही soft हो जाएगा। तो लीजिए मैं आपको पास से दिखा देती हूँ, बहुत ही बढ़िया dhokla बन करके तैयार हुआ है। आप इसकी जाली देख सकते हो, मैं आपको पास से दिखा रही हूँ। देखिए कितनी परफेक्ट जाली आई है इसमें और अंदर से ये बहुत ही सुपर soft है। अभी मैं आपको काट करके इसको दिखाऊंगी कि ये अंदर से कितना soft है, ये देखिए। तो इस तरह से आप भी घर पर बड़ी ही आसानी से dhokla बना सकते हो। तो ये देखिए कितना soft dhokla बना है, अंदर भी खाने में भी बहुत ही टेस्टी है। तो आप भी इसको ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत अच्छी लगेगी ये रेसिपी। तो फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की रेसिपी पसंद आई होगी। अगर फ्रेंड्स आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को करिएगा लाइक, शेयर, हमारी यूट्यूब चैनल को करिएगा सब्सक्राइब। तो फ्रेंड्स फिर मिलती हूँ अपनी अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।